जय माता दी दोस्तों, कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति का अपमान क्यों करता है? क्या आपने कभी विचार किया है? वैसे हम भी बिना कारण बहुतों का अपमान करते हैं और हमारा अपमान भी बहुत बार होता है। संसार का सारा व्यवहार एक दूसरे का अपमान करने पर ही टिका है। जैसे पति अपनी पत्नी का अपमान करता है, पिता अपनी संतानों का अपमान करता है, नौकरी देने वाला अपने नौकर का अपमान करता है। अर्थात जो भी बलवान हो वो निर्बल का अपमान करता है। यदि हम शक्तिमान हैं तो अपमान के बदले में लड़ाई करते हैं। यदि लड़ने की शक्ति नहीं होती तो हम अपमान सह लेते हैं, स्वयं को निर्बल और असहाय मान लेते हैं। हमें छोटे होने का एहसास होता है। ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे हमारी आत्मा कुचली गई हो, किंतु कोई किसी का अपमान क्यों करता है? जब अपमान होता है तो मनुष्य को अपनी निर्बलता का एहसास होता है और निर्बलता का बोझ मनुष्य को कुचल देता है। वो अधिक से अधिक निर्बल बन जाता है और अत्याचार सहने की आदत सी पड़ जाती है। आत्मविश्वास का नाश हो जाता है और आत्मविश्वास नहीं होता तो मनुष्य शराब और जुए जैसी व्यसनों में सुख ढूंढता है, मन से रोगी बन जाता है। आखिर किसी भी मनुष्य की कोई ऐसी दुर्गति क्यों करता है? अपमान करने वाला वास्तव में क्या सिद्ध करना चाहता है? कभी गहराई से विचार किया है? वास्तव में हम किसी का अपमान करते हैं उसकी निर्बलता सिद्ध करने के लिए, ये बताने के लिए कि हम अधिक शक्तिमान हैं। अर्थात वास्तव में अपमान करने वाला स्वयं को शक्तिमान या बलवान करने का प्रयास कर रहा है। अपमान करने वाला हकीकत में अपनी शक्ति से अस्वस्थ नहीं है, उसे अपनी शक्ति पर भरोसा नहीं है। दूसरों को चुनौती देकर वह अपनी शक्ति पर विश्वास प्राप्त करने की कोशिश करता है। क्या ये सच नहीं कि जब हम किसी का अपमान करते हैं तो वास्तव में इतना ही प्रकट करते हैं कि हमें अपने बल पर भरोसा नहीं? कभी ना रुकने वाली एक जंग से दिखाई देती है। हम अपने निकट आने वाले सभी को प्रतिनिधित्व मानते हैं, चाहे वे पति और पत्नी ही क्यों ना हो। हमें नियंत्रित करता है कि हमें अपनी शक्ति सिद्ध करनी होगी, अर्थात हमारा शोषण होगा, हम किसी के गुलाम बन जाएंगे। किंतु क्या हमने कभी विचार किया है कि दूसरों को प्रतिद्वंदी असहाय मानने के बदले करीब मांगे, अर्थात अपनी सहायता करने वाले सहयोगी माने। अर्थात दूसरे व्यक्ति को प्रेम करें तो उसका अपमान करना आवश्यक ही नहीं होगा, किंतु प्रेम करने के लिए आत्मविश्वास आवश्यक है। जिसे अपनी शक्ति पर विश्वास नहीं, वह प्रेम कर ही नहीं सकता। अर्थात जिसका हृदय आत्मविश्वास से भरा होता है वह ना अपमान करता है, ना ही अपमान को स्वीकार करता है। क्या यह सत्य नहीं? इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।